पैसा निकाल सकेंगे सरकार प्रोविदेंट फंड से जुड़ी विवस्ता में बड़े पेमाने पर बदलाव करने की तैयारी कर रही है तो इसमें किस तरह से बदलाव किया चाहेगा पूरी डिटेल्स जानने के लिए सीधा जुड़ते हैं हमारे वरिष्ट सयोगी लक्षमन रॉय से तो लक्षमन जी आपसे जानना चाहेंगे कि EPFO जो नेक्स फेस का रिफॉर्म करने जा रहा है खास तोर पर अगर हम दर्शकों को बता रहे हैं कि ATM से भी Provident Fund का पैसा निकाला जा सकेगा तो किस तरह से ये पूरी सुविदा सब्सक्राइबर्स को देने की तैयारी है देखें इसमें सबसे बड़ी बात ये है कि EPFO से पैसा निकालना बहुती कठिन काम होता था बहुती लंबी प्रक्रिया होती थी तो इसमें एक बड़ा बदलाओ किया जा रहा है अब आप ATM से PF का अपने Provident Fund का पैसा निकाल सकेंगे ATM से निकाल सकेंगे इसका उतल यह नहीं कि किसी भी बैंक के किसी भी ATM से निकाल सकेंगे दरसल Provident Fund की Office के तरफ से आपको एक ATM कार्ड दिया जाएगा उस ATM कार्ड से आप चुनिंदे ATM पे जाएंगे तो वहाँ पे आप निकाल सकेंगे उनके लिए अलग-अलग बैंकों से करार होगा और यह सुविधा अगले साल 2 मई-जून के आसपस मिलनी शुरू हो जाएगी यानि 6 महीने की बात है 6 महीने बाद आप Provident Fund का पैसा असानी से निकाल सकते है वो भी ATM से निकाल सकते है दूसरा जब बड़ा reform किया जा रहा हो है कि कर्मचारी के contribution की सीमा जो 12% है उसे हटाई जा सकती है उसे बढ़ाई जा सकती है अभी क्या होता कि 12% आप देते हैं 12% एंप्लॉयर देता है तो आप चाहें जितना चाहें दे सकते हैं लेकिन जो ज्यादा रकम देंगे वो आपके pension इसकी में जाएगा जिसको EPS कहते है उस EPS में जितना ज्यादा contribution करेंगे आपको pension उतना ज्यादा मिलेगा तो pension के लिए ज्यादा budget करने के जो मान सकता उसको बढ़ाऊ देने के मकसद से ये किया जा सकता है तीसरा कि EPS में contribution के लिए wage ceiling की सीमा बढ़ाई जा सकती है जो 15,000 रुपे उस सीमा कोई बढ़ाई जा सकती है ये भी एक बड़ी रहात होगी EPFO मेंबर के लिए तो ये तीन बड़े बदलाव करने के सरकार त्यारी कर रही है जी फिलहाल के लिए लक्षमन जी आपका शुक्रिया लेकिन आप हमारे साथ आगे भी बने रहे हैं हमें एक break ले रहे हैं break के बाद आपके पास वापिस लोटेंगे और बात करेंगे कि दूसरी तिमाई के GDP नंबर्स जो फिलहाल आते हुए दिखाई दे रहे हैं अनुमान से काफी कम है तो break के बाद चर्चा करेंगे लक्षमन जी से आप देखते रहे हैं आवास समाचार चर्चा करेंगे झाल करेंगे करेंगे झाल